2024 बिना पढ़े आप भी गणित में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं। अगर आप भी boardexam देने वाले हैं तो मैं आपको बता दूं कि boardexam में पास कैसे हों, यही माइंड में चलता रहता है सभी स्टूडेंट्स के। तो गणित में पास होने की जो Trick है मैं आपको आज बताऊंगी और अब की बार आपको मिलेंगे पूरे के पूरे 95 मार्क्स। ठीक है, बस आप ये Trick लगा लीजिएगा जो मैं आपको बताने वाली हूँ आज अपनी वीडियो से कि आप कौन से Trick ऐसे लगाएंगे जिससे आपको बिना पढ़े गणित में आपको पूरे नंबर मिलेंगे और टीचर भी आपको खुश होकर पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, तो आप बिना स्किप किए मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे लेकर हमारे मन में तरह तरह के सवाल आते हैं कि मैथ एक बहुत ही हार्ड सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की डिमांड करता है, इसमें पास होना बहुत ही मुश्किल काम है। कई लोगों को मैथमेटिक्स सब्जेक्ट हार्ड लगता है, इसलिए सबसे ज़्यादा मैथमेटिक्स के पेपर को लेकर नर्वस रहते हैं। जब बात आती है हमारी boardexam की, तो boardexam में मैथमेटिक्स का रोल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं पे हमारा मेन सब्जेक्ट है। हर स्टूडेंट्स का सपना होता है कि वो मैथमेटिक्स में वो अधिक नंबर लाए। मैथमेटिक्स में कई सारे ऐसे सवाल होते हैं जो हमें नहीं आते या जिनका आंसर हमें नहीं आता, या क्वेश्चन किस तरह से solve karen और किस तरह से हमें आएंगे जिनसे हम अधिक से अधिक नंबर ले आएँ। आज मैं इस आपसे इसी विषय पर बात करने वाली हूँ कि अगर मैथमेटिक्स में कोई भी क्वेश्चन ना आए, इसमें क्या अप्रोच लगानी है, कौन सी सिंपल Trick अपनानी है, या फिर अधिक से अधिक मैथमेटिक्स के पेपर में हमें ज़्यादातर दो गलतियाँ करते हैं। जो क्वेश्चन नहीं आता है उसे हम नहीं करते हैं और हम ये भूल जाते हैं कि हमारी कौन सी क्वेश्चन कितने नंबर का है, ये भी हम भूल जाते हैं। तो boardexam में जो तो टोटल पेपर हमारा 100 नंबर का आता है। अगर हम उसमें 25 नंबर के भी क्वेश्चन छोड़ देते हैं तो हमारी कॉपी पूरे 75 नंबर पे आके चेक होती है। तो हमें ये गलती कभी नहीं करना है। जब एग्जामिनर के पास मार्किंग स्कीम आती है, हर स्टेप के नंबर मिलते हैं, तो इसलिए आपको कहा जाता है कि boardexam में कुछ भी नहीं आता हो फिर भी आपको एक भी नंबर के क्वेश्चंस नहीं छोड़ने हैं, ठीक है। अगर आपको जो क्वेश्चन नहीं आता है उसे भी आपको लास्ट में बना कर लिखने की कोशिश करनी चाहिए। ये नहीं कि आपको जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है बैठकर सोचने लगें और उस क्वेश्चन को आप लिखें ना। आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको जो सवाल नहीं आता है उसमें आपको लगाना क्या है, जिससे आपको एग्ज़ामिनर देते हैं पूरे नंबर, ठीक है। इसमें मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है कि जो फार्मूला, अगर आपको किसी भी टॉपिक का अगर आपको फार्मूला पता है तो आपके कोई भी क्वेश्चंस हो गए अगर वो आपको नहीं आ रहे हैं, ठीक है, तो उसमें आपको केवल फार्मूला का यूज करना है। जो फार्मूला आपको पता हो कि ये इसी चैप्टर का फार्मूला है और ये हो सकता है कि इसमें वो थोड़ा बहुत मैच कर जाए, तो वो फार्मूला आपको सबसे पहले राइट कर देना है, ठीक है, जिससे एग्जामिनर को लगे कि हाँ स्टूडेंट्स को फार्मूला पता है, तो इसका ये मतलब कि उसे उसका क्वेश्चन का आंसर भी अच्छे से पता होगा, ठीक है। सबसे सिंपल बात क्या होता है कि चाहे कोई भी क्वेश्चंस हो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि सबसे ज़्यादा फर्स्ट नंबर पे माना, मानने से ही पूरे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। फिर दूसरी बात क्या राइट करनी होती है कि प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार इम्पोर्टेंट्स है ये सब। अगर आप अपने क्वेश्चन में लगाएंगे सॉल्व करते टाइम मैथ को, तो जो एग्जामिनर होगा ना वो देख के कभी नहीं पहचान पाएगा कि आपने सही लिखा है या गलत। और तीसरे नंबर पे क्वेश्चन के अनुसार ही लिया जाता है कि लिया गया है, क्या कहते हैं कि लिया गया है। और लास्ट में चौथे नंबर पे इतना तो आपको पता ही होगा कि लगाना होता है चूंकि, चूंकि का निशान लगाया जाता है। और फिर पांचवें नंबर पे इसलिए, और लास्ट में अर्थात, उत्तर के जगह पे अर्थात आपका इतने इनके अनुसार इतना हुआ, ठीक है, इस तरीके से कुछ राइट किया जाता है। तो आपको ये केवल पाँच छः चीज़ें हैं जो कि आपको क्वेश्चन पे लगाना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो आपको क्वेश्चन नहीं आता हो उसमें आपको इस तरीके से अगर आप क्वेश्चन राइट करना चाहें तो राइट कर सकते हैं, अगर नहीं राइट करना चाहें तो कोई बात नहीं है। अगर फिगर बनाने को आए तो आप फिगर को ज़रूर बनाया करिए, इससे आपको पूरे नंबर आपके boardexam में मिलते हैं। ये जो मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखा रही हूँ ये very very most important question है, आपके मैथ में हमेशा आता रहता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले घन का आयतन पूछा था, तो हमने क्वेश्चन के अनुसार ही घन का आयतन भी लिख लिया है। और माना, मानने से ही तो पूरा आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है। घन की भुजा हमने मान लिया है कि क्या है, ठीक है। फिर फार्मूला हमने सेट किया है, जो इस पे फार्मूला मैच कर जाए वो सेट। और ध्यान रहे फ्रेंड्स, अगर आपको मैथ के न्यूमेरिकल्स नहीं आते हैं सॉल्व करने तो आप एक एक लाइन के दूरी पर लिखिए ना, प्रयास कीजिएगा, और प्रयास नहीं लिखिएगा ज़रूर एक एक लाइन के अंतराल पे, ताकि आपको जो एग्जामिनर हो वो एक ही क्वेश्चन को अगर दो पेज में देखेंगे तो वो ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे और आपको जितना नंबर आपका रहेगा, पाँच नंबर दस नंबर, वो अच्छे से पाँच नंबर एक पेज पे तो पाँच नंबर दूसरे पेज पे दे देंगे। इसलिए आपको लाइन छोड़ छोड़ के समीकरण को सॉल्व करना है ताकि आपका जल्दी से मैथ से कॉपी भर जाए, ठीक है। आपको इस तरीके से सारा करना है और आपको फार्मूला के साथ साथ सारे चीज़ को आपको फिट बिल्कुल अच्छे से लगा लेना है, ठीक है। दूरी पर जितना दूरी दूरी आप लिखेंगे उतना ही आपका न्यूमेरिकल यानी कि क्वेश्चन का सॉल्व देखने में अच्छा लगेगा और एग्जामिनर आपको पूरे नंबर देंगे।